तो यह वाली राइडिंग जैकेट यह वासिबल भी रहती है इस राइडिंग जैकेट में जो गाइस हमें गार्स मिलते हैं वह लेवल टू के मिलते हैं इस तरीके से कुछ गार्स रहने वाले हैं इसके वीडियो पूरी रहना क्योंकि अभी बहुत जादा इंफोर्मेशन बताने वाला हूं इस राइडिंग जैकेट से रिलेटेड तो दोस्तों मैं रिबाउन राइडर आप लोगों का स्वागत करता अपने यूट्यूब चैनल और अच्छे गेट्स मिल जाते हैं और कॉलिटी आपको अच्छी घासी मिल जाती है तो दोस्तों सबसे पहले में एक चीज बता देता हूं कई लोग होते हैं जो सोचते हैं राइडिंग जैकेट से कुछ फरक नहीं बढ़ने वाला है तो भाई मैं एक चीज के लिए बता होता है कि आपके साथ कब एक्सिडेंट हो जाएगा तो सबसे जाता सेफली हेल्मिट तो लगाते ही होगे अपने हेड का प्रोटेक्शन तो कर ले तो पर भाई अपने बॉड़ी का क्या बाई सोल्डर का गया मान लो आपका खुदानाग हाथ सा कभी एक्सिडेंट होता है और मान लो आपने राइडिंग जैकेट नहीं पहन रखी है और आपका सोल्डर डाइमेज हो जाता है तो भाई अपकी जिन्दगी में सबसे बड़ा और सबसे खतरनाग हाथ सा रहने वाला है इसलिए मैं कंसिडर करूंगा हर एक राइडर को अच्छा आप लॉंग पहने वाले उस ब्रैंड का नाह में रेडर जैसी के आप चेक चेको मैंने ब्रैंड की पहनी हुई है और रेडर कमपनी की पहनी हुई है और गाइस मैं बता देता हो सबसे कम बजट में हो और सबसे अच्छी जैकेट आती है आपको लोगों को लग रहा होगा एक जॉर की आती है और उसके कुछ डिश अड्वांटेज भी है जो लोग लेते हैं ध्यान नी रखते हैं ज्यादा नहीं ज्यादा नहीं पांचों से लेकर हजार तक का अच्छा बढ़ाते हो आपको काफी अच्छी जैकेट मिल जाती है जची कुछ यह मैंने पहन रखी है तो दोस्त तो जो डीलर होगा राइडिंग जैकेट का वह आपको बहुत पोर्च करेगा कि आप यह ले लो वो ले लो उसको नहीं बता होगा कि आपको साइज कौन सा आने वाला वह बस आपको राइडिंग जैकेट को इतना जल्दी खरीदता नहीं है और जे सौप पर राइडिंग जैकेट आती हो अच्छी घासी महंगी आती हो और वन टाम इंवेश्मेंट होती है एक बार भी साइज गलत ले लेना तो आपको बहुत जादा प्रॉब्लम आने वाली है तो दोस्तों सबसे पहले मैं बताता हूं आपको कि आपना परफेक्ट साइज कैसे चूज कर सकते हो जब आप राइडिंग जैकेट पहनोगे घाई तो एक बार आप जिप लगाना पहले राइडिंग जैकेट की तो जब जब लगा लोगे आप अच्छी तरीके से आपको जिप लगा लेनी है उपर की तरफ और उसके बाद आपको श्रच करना है आप अपने हाथ करोगे आपका elbow के guard हो गए और shoulder के guard हो गए इससे आप पता लगा लोगी कि आपकी राइटिंग jacket आपके बड़ी हो रही है या चोटी हो रही है तो गाई जब आपके राइटिंग jacket पहनो गे तो उसके बाद आपको चेक करना है कि आपके elbow के गाड आपके एल्बो में आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं अभी मैं आपको इसके अंदर से खोल के दिखाऊंगा कि इसके अंदर गाड किस तरीके से होते हैं जब आप चेक करोगे तो यहां चेक आपको एल्बो का साइज कंफर्म एकदम परफेक्ट बैठना चाहिए और चो स अपना साइज कंफर्म करके तो आपको आने वाले टाइम में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली है उसके बाद आपको चेक करना है कि हैंड के पास आपकी स्ट्रिप होंगी उसको भी आपको अच्छी तरीके से टाइट कर लेना है जब आपको लगेगा कि आप एक्दम कमफर्टेबल हो रहे हो आपकी राइटिंग जटिट आपसे बड़ी भी नहीं हो रही है ऐसा करके बाद करते होगी तो जो राइटिंग जैकेट मैंने पहनी होई है यह सबसे लो बजट किएगा इस्की कॉलिटी किस तरीके की है तो दोस्तों सबसे पहले हमने इसकी आप चेक कर सकते हैं यहां भी मेंसन रहेगी आउट सील जो वह 100% पॉलिश टार की है और इंसाइट की लेयर देखोगे तो वह भी 100% पॉलिश टार की है तो भाई यह जो राइडिंग जैके नहीं यह कमफर्टेबल भी भाई बहुत अच्छा परफेक्ट साइज लेते हो और अच्छे डिटर्जन से आपको दो लेना है इसको अच्छे से तो भाई यह जैकेट जो है वह बहुत ज्यादा नीट एंड क्लीन हो जाएगी तो गाइस अब मैं आपको चेक कराता हूं इसके गार्ट किस तरीके हैं तो इस तरीके से कुछ देख सकते हो इस तरीके से कुछ गार्ट से रहने वाले हैं इसके और भाई यह मतलब यह लगा लो एक मतलब रबल टाइप की होती है पर भाई यह जो कॉलिटी है ना गार्ट की वह भाई मुझे बहुत अच्छे लगी लेवल टू के गार्ट होना बहुत जरूरी है गाईस राइडिंग जैकेट में और इ इतने कम प्राइज में आपको चेश्ट के भी गार्ड मिलते हैं वरना आपको जो आगे की तरफी रगटा है वो पर आपको पर यह और जो आपका लूगे वह बचा पर वह फिर वह अपका जीच कपड़ा है ना ये तो भाई नी बचा पाईगा उन्हुन यह प्धा पाई और ऑफके मिल जाता है और आपके यहाँ आज बीए आउटा पर मिल जाता है तो अपर तखर यहाँ Americans बिद्धा तो दोस्तों अच्छा मैं इस राइडिंग जैकेट में जिप की बात करूँ तो देख सकते हो एक आपको यहां मिल जाती है वो भी चेन मिलती है इसमें तो आप अच्छा कोई भी समान इसमें डालते हो तो उसके बाद अपने चेन बंद कर लो तो भाई समान नहीं गिरने वा इस राइडिंग जैकेट में आपको और इसमें सबसे जाद अच्छा बेनिफित आपको बता है कि आप जो कि अभी मैंने बताया आगे के फ्रंट गार्ट इतनी कम प्राइज में और इतनी अच्छी कॉलिटी में आपको राइडिंग जैकेट नहीं मिलने वाली है मैं आपक अच्छी ब्रैंडेट मैं लोकल नहीं लेना चाहरा तक आई इसे वाद इसे मैंने राइड़ा कमपनी के लिए तो दोस्तों मैं इस चीज और बता देता हूं आपको जो इसकी फिटिंग है आप अपनी राइडिंग जैकेट पहनने के बाद इसको किस तरह के फिटिंग कर स अब देता हूं यह जो राइडिंग जैकेट यह जब मैंने इस लीती तब मुझे यह 5,900 की बड़ी ती अच्छा हर डीलर का प्रास अलग-अलग होता है आप अच्या राइडिंग जैकेट लेने जाते हो वाई डीलर से आप थोड़ा सा बार्गनिंग करोगे तो आपको उ आनलाइन चेक करोगे तो यह आराउंड आपको 6000 के आश्वास पढ़ेगी इस राइडिंग जैकेट का गाइस मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूगा वहां जाके आप चेक आउट कर सकते हो तो आई होप गाइस यह वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी वी देखने के लिए तो दोस्तों अब मिलते अपने नेस्ट वीडियो में तब तक लिए बाई सी यू सून